भरस्ट ओफिसर्स के कारण थाना का जब डाक बोला जाता है तो थाना प्रभारी कई से सराबंदी लागू करेगा जिस थाने की डाक बोली जाएगी थाना प्रभारी का नियुकती होगा डाक बोल करके जो जादा माल देगा उसकी उस तरह के थाना देंगे बस पी जाएंगे माल दे करके ये सारे आरूप लग रहे हैं ये आरूप हम नहीं लगा रहे हैं उन्हीं के लोग लगा रहे हैं कि सराबंदी विपक्ष में रहते हुए हमने समर्थन किया था कि नसा मुट्टी विहार में हो सराबंदी हो लेकिन इनका तंत्र पूरी तरह से फिल है क्योंकि वह भरष्ट तंत्र है और इनके भरष्ट आचार मानसिक्ता के कारण इनके भरष्ट आफिसर्स के कारण थाना का जब डाक बोला जाता है तो थाना प्रभारी कैसे सराबंदी लागू करेगा जिस थाने की डाक बोली जाएगी थाना प्रभारी का नियुक्ती होगा डाक बोल करके जो ज़्यादा माल देगा उस तरह के थाना देंगे स्पी जाएंगे माल दे करके ये सारे आरूप लग रहे हैं ये आरूप हम नहीं लगा रहे हैं उन्हें के लोग लगा रहे हैं उन्हें के सहयोगी दल के करवार विचार आया है तो सराबंदी फिल है और सराबंदी फिल ही नहीं हुआ है सराबंदी के नाम पर एक नया अविजात वर्ग पैदा हुआ है जो अपराद की और कदम बढ़ा दिया है कम उमर के लरके इतना पैसा कमाया है कि गारी भी घर खरदा है और आरुस भी रखने लगा है और इतना तुनुक मिजाजी है कि मिनट में वो क्राइम कर रहा है एक नए अपरादी वर्ग को आपकी सराबंदी पैदा कर दी सिर्फ आपके भरष्ट पदादिकारियों के भरष्ट थाना परभारियों के कारण डी जी पी आप इस तरह के रखे हुए हैं जो रिटारिमेंट जिनको मिल गया है जबरदस्ती पोस्ट के रखे हुए हैं आसान तले वो आपकी बात को मानने के लिए बिवस हैं मानिये मुक्हमंत्री जी इस तरह से बिहार में कानून का राजस थापित होगा